नमस्कार, iStudy Online में आपका स्वागत है और पता होगा आपको कि अपन कौन सा टोपिक पढ़ रहे हैं सुपर कंडेक्टिविटी से रेलेटेड जितनी भी थियोरी जो भी इफेक्ट था जो भी ट्रमोनोलोजी थी ठीक है न? कौन से कौन से वर्द अपन काम में लेंगे वो सारे सारा डिसकसन अपन पिछे वाले में कर चुके हैं अब अपन इससे आगे बढ़ते हैं जैसे कि अपन कहें कि सुपर कंडेक्टर होता है उसमें दो परकार की सिचुएशन होती है मिन्स कोई भी conductor होता है, उसमें एक तो normal अवस्ता होती है, और साथ में एक super conductor की अवस्ता होती है, अपन ये माल ले कि normal अवस्ता में कोई electron N है, और super conductor की अवस्ता में कोई electron S है, माल लिया अपन ने, तो अपन ये पढ़ेंगे, इनकी द्वारा व्यख्या किस परकार से की जात मिन्स इलेक्ट्रोन आपके पास है तो इसमें क्या बहेगी धारा यदि धारा बहेगी तो क्या रहेगा यहाँ पर दारा गनत्व है जे का मान रहेगा तो मिन्स सुपर कंडिक्टर में इस दारा और दारा गनत्व का मान याद करने के लिए एक टोपिक होता है उसका नाम क्या होते है जी लंबाई ने लंदन समीकरण क्या होते है लंदन एक्वेशन लंदन समीकरण ठीक है मेंस लंदन एक्वेशन एंड या एवं भेदन लंबाई समझ में तो आ गया ना कि क्या पढ़ेंगे नॉर्मल एलेक्ट्रोन और सुपर एलेक्ट्रोन के द्वारा फ्लो होने वाली करेंट और करेंट के कारेंट पेदा होने वाला जे का किस परकार से रिलेशन होता है वो अपनिस टोपिक में डिसकसन करेंगे यदि आप English में लिखना चाहूँ, तो एजी रे लिख सकते हूँ, London equation and penetration depth, ठीक है, language में क्या कहेंगे अपन, कि London ने ये बताया था, कि कोई भी super conductor होता है, उसमें दो परकार की electron होते हैं, जैसा कि आपको बताया गया, एक होता है normal electron, दुसरा होता है अतिचालक electron या super electron, ठीक है, अब यदि अपन बात करें, कि परमसुने ताप पर क्या होता है, तो अतिचालकों में चालन, अतिचालक electrons के द्वारा होता है, ठीक है, और जो कितने परकार के हैं, दो परकार के, लेकिन जैसे जैसे आप ताप में वर्दी करोगे, जैसे जैसे आप ताप मान में वर्दी करोगे तो temperature अपने graph में इस परकार से था ताप में वर्दी करने के साथ साथ इधर क्या था? Normal conductor था इधर क्या था? Super conductor तो क्या है? जैसे जैसे आप ताप में वर्दी करोगे और TC से आगे चलोगे तो सारे की सारे कौन से electron आपको मिलेंगे normal conductor के लिए जो electrons होते हैं वो मिलेंगे ठीक है तब अपन मान के ये चलते हैं कि जो सामाने ताफ है ध्यान से समझे ना language बता दिये मैंने सामाने ताफ पर electron है उनकी संख्या मान लो क्या है small nn इसी परकार अपन कहें कि superconductor के लिए जो electron है उनकी संख्या मान लो क्या है superconductor के लिए ns ठीक है अब मैं कहूं आपको दारा गनत्वे तो आपने टवल क्लास में relation पढ़ा है दारा गनत्वे का और जे क्या होता है n e v आई बात समझ में जहां पे vd क्या होती थी drift velocity drift velocity means अपवा है लेकिन n क्या होता था वहाँ पे मतलब e electron से होते थी ठीक है और n वोई संख्या होती थी तब अपन इस दारा गनत्वे को क्या ऐसे ही लिखेंगे कि j ब्राबर n e vd नहीं क्योंकि अपने लिए n n electron अलग है और n s electron अलग है तब देखिएगा आप आप दारा गनत्वे से मैं कम n n के लिए जो दारा गनत्वे है ठीक है उसकी value क्या होगी तो n n वहाँ से देखिएगा n क्या है electrons के बारे में है तो minus e n n ठीक है और साथ में क्या आगया vn या vd ठीक है इसको equation 1 मान सकते हो इसी परकार यदि मैं js की value लिखूं तो क्या होगा minus e n b electron तो minus e आगया minus e ns साथ में क्या आगया vs इसको अपनने को equation to माल लिया ठीक है न derivation अपन सुरू कर रहे है तो सुरू करने के लिए थोड़ी थोड़ी language से अपना शुरू करें जिए उसके बाद अपना flow तयार हो जाएगा पूरा की speed से आप ही calculation कर दो result आएगा अब मैं कहूं कि इन दोनों के द्वारा कुल जो दारा गनतुए है total current density क्या होगी जी अपन माल लेते हैं जे N प्लस क्या है जे S total है तो N अपने पास है S अपने पास N का दारा गनतुए है तो total दोनों का क्या होगा वेग होगा means by equation 1 to end 3 क्या मिला आपने को J equal minus E N N V N minus E N S V S जो बाहर आ रहा है उसको ले लो J equal minus E बाहर आ गया अंदर क्या रहा जाएगा N N V N plus N S V S इसको अपन को equation मान लेंगे 4 समझ आई यहां तक बाहर कि अपन यहां तक कैसे पहुंचे फिर से में revise कर देता हूँ सामाने electron N N माने अपने super electron N S माने दारा गनतुए बताया था यहापे आपको N E V D यही definition पहले अपन किसके लिए लगाते है N के लिए P electron का आवेस है तो negative में आ गया ठीक है इसी परकार अपन कहते है super electron के लिए तो J S आ गया total दारा गनतुए यह दिए अपन कहें तो 2 अपने पास है दोनों का योग क्या होगा total दारा गनतुए फिर अपन कौन सी equation तक पहुंचे equation 4 तक पहुंचे समझा है इतनी बात अचा अब मैं कहूं कि जब इसके उपर विडियो तक्षेतर लगता है London ने बताया था कि विडियो तक्षेतर भी इसके उपर apply अपन करते है तो विडियो तक्षेतर की परिभासा क्या होती है E बराबर क्या होता है E बटा नहीं E equal क्या होता है E बटा Q तो मैं कहूं F की value क्या निकल गई E into Q F बराबर Newton का नियम क्या होता है M वे क्यों करते हैं अपन क्योंकि कहीं पे भी लगने वाला जो बल होता है वो Newton के बल को हमेशा संतुष्ट करता है इस वज़ए से अपन Newton के बल के द्वारा इसकी तुलना करते है समझा रही है वाग means F की जगए क्या रही सकते हैं M A यहाँ पे E यह वापस इलेक्ट्रोन का विस तो माइनस E E मैं कहूं A क्या होता है तो आप क्या कहोगे D V बठा D T समझा रही बाग लेकिन जो वीडियो तक्षेतर के बारे में जब अपन इसका डिस्कसन करें तो वीडियो तक्षेतर सिरफ सुपर कंडेक्टर के अवस्था में अपने लिए निकलेगा इसका मिनिंग क्या है देखेगा मैंने जो लेंग्वेज बताईए M D V बठाई क्या होता है और यहां वेग किसका होता है सुपर कंडेक्टर का होता है इनके बारे में पिछे वाले वीडियो में बता चुके माइनस E E अपोन M D V A सपोर D T क्या हो जाएगा माइनस E E D V A अपने किसकी वेलियो निकाल ली D V A सपोन D T की वेलियो निकाल ली अच्छा ठीक है अब मैं कहूं आपको V A सपोर में J S भी चीए क्यों करेंगे अपन ऐसा देखिएगा इसको 5 मान लो अपने को क्या चीए D V A सपने लिए इस एक्वेशन में है ठीक है इसका मिनिंग क्या है अपन इस सम्मेकरण का यदि आउकलन करें तो अपने को क्या मिलेगा D V A सपोन D T तो देखिएगा सम्मेकरण 2 का आउकलन करने पर जैसी अपन उसका डेरिवेटिव करेंगे मिलेगा क्या अपने को D J A सपोन D T ये तो संही क्या है साथ में D V A सपोन क्या हो गया जी D T और D V A सपोन D T क्या आपके पास है अभी निकालन अपन ठीक है इसको एक्वेशन माल लेते हैं अपन 6 सम्मेकरण 5 वर 6 से अपन क्या लिख सकते हैं by equation 5 and 6 D J S अपोन D T एक्वल माइनस E N S डोट माइनस E E इवाइड वाई क्या जाएगा माइनस माइनस प्लस होगे D J S अपोन D T E स्क्वाइड N S डिवाइड वाई M और साथ में क्या आ गया E इसको अपन माल लेते हैं सम्मेकरण 7 समझाई इतनी बात बैसे यही होता है सम्मेकरण 7 क्या है जैको दारा गनत्वा J किस पर डिपेंड कर रहा है N S पर क्यों जब इलेक्ट्रिक फिड लगता है तो सीरा पॉलिक क्या काम करता है सूपर इलेक्ट्रोन काम करता है यह डिवेशन थोड़ा सा हार्ड आपके लिए ऐसे होता है तो सुनाएं आपको इस सोटी सी बात अपना जो फिजिक्स होता है में तीन परकार के डेरिवेशन होता है पहला होता है theoretical derivation ठीक है दूसरा होता है principal derivation और तीसरा होता है mathematical derivation सबसे जो आसान आपके लिए होता है वो कौन सा होता है mathematical derivation की identity करदो और समाख finishes लगाएं directly आप करदो principal derivation کا मिनिंग क्या है कोई भी principle जैसे अपन कहें कोई किट्शोफ का नियम हो और जैसे अभिय अपने लगाया है Newton का नियम तो ये medium होता है ये इतना hard नहीं होता है सबसे hard derivation कौन सा होता theoretical derivation कि theory के दुआरा आप derivation करते हो तो यदि आपको theory नहीं पता तो आप derivation नहीं कर पाओगे यदि आपको यह नहीं पता electric field है वो s electron means super electron के लिए ही प्यदा होगा यदि यह नहीं पता तो आप यह theoretical derivation नहीं कर पाते हो और यह जो समयकर्ण साथ आपके पास निकला है वही क्या है London का समयकर्ण साथ London का समयकर्ण लेकिं लंदन का भी कौन सा London का पर्थम समयकर्ण है ठीक है दो समयकर्ण होगे समझ अभी बात कि लंदन का first equation अपने कैसे निकाला अब यह दि मैं कहूं आपको कि लंदन का second equation निकालना है तो देखिएगा second equation निकालेंगे बहुत आसान है समयकर्ण साथ का curl लेने पर इसको भी थोड़ा सा समझ यह पे लें दो वर्ड होते एक तो होता है curl एक होता है divergence एक तो होगा curl क्या होता है del, साथ में क्या आता है cross और any quantity यहाँ पे यह क्या है कोई भी quantity उसी परकार यह दिये अपन कहे divergence क्या होता है, तो यहाँ पे यही del आता है, cross के जगे क्या आता है dot और यहाँ पे क्या आता है quantity, इसका meaning क्या है, मैंने वहाँ आपको बोला है कि करल लेने पर तो यह लेंगे कि यह नीचे वाला लेंगे उपर वाला लेंगे, ठीक है तो करल लीजिए इस equation का और देखिएगा क्या बनेगा del cross d js upon dt that equal del cross e square ns e upon m यहाँ पे यह वाला constant है इसको बाहर बेज दीजिएगा ठीक है ना तो del cross d js upon that equal e square ns upon m साथ में क्या आगया जी del cross इसको आपको equation अब मैं कहूँ आपको कि यहाँ del cross e क्या है ठीक है ना बहुत important concept है कि del cross e क्या है विडियो तक्षेतर का करल है ठीक है और विडियो तक्षेतर के करल के लिए एक equation होता है Maxwell का सम्भी करन del cross e फेस्टियर में जब आप पढ़ते हो ना वो टवल्त वाली बुक electromagnetic उसमें पढ़ते हो कि del cross e का माहन क्या होता है minus delta b upon delta t अपन d लेके चल रहे है तो क्या हो जाएगा db बटा dt इसको equation वान लेजिए next वाला 9 अब अपन क्या अगर सकते है del cross e की जगे क्या रखदो Maxwell का equation रखदो then from equation we find out del cross d j s divided by dt equal e square n s upon m साथ में क्या जाएगा minus db upon dt आगे बढ़िए जाएगा d बटा dt बाहर निकाल दो del cross j s इधर क्या मिला अपने को minus e square n s divided by m साथ में db upon dt dt से dt चला गया फिर क्या रहा d del cross j s equal minus e square n s upon m साथ में क्या आगे या db d लिखा हुआ इसका मतलब क्या है outland outland को हटाने के लिए अपन क्या करते है समाकलन करने पर जैसे integration करोगे तो यहां से d हट जाएगा तो del cross j s किसके बराबर हो गया j minus e square n s upon m यहां से भी d हट गया क्या आगया b समझाए बात और इसको अपन मान लेते है next वाला equation समीकरन 10 क्या है js का b के साथ में relation means आपने क्या सीखा कि कोई भी super electron के द्वारा जो धारा गनत हुआ है उसके साथ electric field e और magnetic field b के b relation पेदा करने वाले समीकरन ही क्या कहलाते है जी London के समीकरन कहलाते है और exam के point of view से very important topic है इस वाले unit से बहुत important topic है London का equation समझाया है याद तक फिर देखेगा आगे क्या लिखा हुए London के समीकरन के बाद Jumble से आपको बताना चाहें कि बेदल लंबाई क्या हो सकती है suppose की जी एगा आप कि इस परकार से कोई परमानू है इधर से कोई भी मालो करन आ रहा है कैसा भी करन है गामा हो सकता है ऐलफा हो सकता है यह यह दी इस परमानू की तरफ आए तो ये इस पर्मानों के कहां तक पहुंचे मिन्स इसके अंदर कहां तक पहुंचे उसी को अपन क्या कहते है penetration depth बेदन लंबाई समझ आई वाद लेकिन अपना यहां मकसद यह है कि आप इसके लिए derivation पढ़िए कि बेदन लंबाई का derivation क्या होता है ठीक है तो देखिएगा अभी अभी अपनने पढ़ा है एक relation वहीं से अपन सुरू करेंगे या फिर आप जानते हो न del cross b क्या होता है mu note साथ में j किसका नियम होता है mpr का नियम होता है और super electron के लिए तो अपन क्या लगा देंगे js, इसको कोई समयकरण अपन माल लेंगे 1 है, ठीक है इस समयकरण का मैं दोनों तरफ curl ले लो, बताया था अभी कि एक तो curl होता है, दूसरा divergen से होता है, तो जैसे ही अपन curl लेंगे, तो del cross, del cross b, that equal यहाँ पे mu note और क्या जाएगा del cross js js, समझाई बात, इधर क्या लिखा है, del cross del cross b, इसके लिए एक formula होता है, वो ध्यान में आपको रखना है, formula क्या होगा del, del dot b, minus क्या होता है delta square b फिर क्या है, del cross js अभी अपने निकाला था, del cross js का माल, ठीक है, और del cross js क्या निकला था minus e square upon m, और साथ में क्या था b, और यहाँ पर electrons की संक्या थी, means ns सुपर है, तो सुपर electron minus e square ns अकोन m, साथ में क्या गया b, इसको equation number 1 माल लो, इसको equation 2 माल लो, इसको equation 3 इस equation के solution के लिए आपके पास यह होना चीए, यह होना चीए, अवेलेबल है, मिन्स समयकरण 2 और 3 से मान कहाँ पर put up कर दो, आप 1 में, क्या मिलेगा आपने को del dot b minus delta square b, किसके equal हो गया जी mu note e square ns divided by m, साथ में क्या आगया, b, negative side, ठीक है, negative side, del dot b का मान क्या होता है, जी, यहाँ पर 0, मिन्स, magnetic field का जो divergence अपन लेते हैं, उसका मान क्या होगा, 0 होगा, ed में बढ़ते हैं आपन, ठीक है, तो अपने पास next equation क्या निकला, minus delta square b, equal minus mu note e square ns upon m, into multiplied by b, negative to negative, positive हो गया, हटा सकते हैं आपन, ठीक है, यह equation, जहाँ तक आपके समझ आया है, इसका मिनिंग, बेधन लंबाई आप इजीली समझ सकते हो, यहाँ पर यह जो factor निकल के आ रहा है, इसी को अपन क्या बोलेंगे, बेधन लंबाई हो, कैसे देखिएगा, delta square b, बेधन लंबाई को अपन, यहाँ lambda से लेंगे, ठीक है, one upon lambda s square किसके बराबर होता है, जी, b, जहाँ यह lambda s होता है, वही क्या होती है, बेधन लंबाई, penetration, depth, अब यहाँ से आप वेल्यू निकाल सकते हो, q1 upon lambda s square किसके बराबर है, mu note e square ns divided by n, यहाँ मैं कहूं, lambda s square क्या हो गया, तो m, उपरणेचे हो जाएगा न, m upon mu note e square ns, देखेगा next, lambda s क्या बना, root m upon mu note e square ns, यह question सिद्धा आता है, कि सिद्ध कीजिए बेधन लंबाई का सुत्तर, जो लिखाऊँ है, root m upon mu note e square into ns होता है, समझा है, इतनी बात, next इदि अपन आगे बढ़ें, कि इसका एक graph discussion होता है, कि graph में आप कैसे बनाऊगे, तो यहाँ से देखिएगा, इसको equation ले लो, यह 4 है, और यह 5 है, यहाँ आप लिख सकते हो, समय करण 5, भेधन लंबाई को दरसाती है, ठीक है, अब मैं आपको कहूँ, कि वो जो equation 4 लिखा गया है, उसका solution क्या होगा, तो देखिएगा, नॉर्मल अपन डिसकेसन करें, delta square कोई आउकलन है, दो बार, तो अपने इसा मान सकते हैं, d2 बटा dt square, साथ में क्या आगया है, जी, उसको इदर ले आओ, minus 1 upon lambda s square, 7 में क्या है, जी, b equal 0, ये b के पदों में क्या है, कोई differential equation है, b के पदों में क्या होगी, ये कोई, आउकलन समयकरन होगी, और आउकलन समयकरन आपने पढ़ी है, mathematics में, और इस परकार का जब समयकरन होता है, उसका solution होता है, b of x equal b note e की power, minus x upon lambda, solution क्या होगा, b x equal to b note, जहाँ b note है, किसी प्रमसुनेत आप पर, विदियो दक्षत, ठीक है, जो अपन यहाँ पर ले रहे हैं, 1 की power minus x upon क्या होगी है, lambda, solution पता रखना पड़ता आपको, इसको equation 6, equation 7, क्योंकि यहाँ आपने physics में यहाँ यहाँ आपने physics में यहाँ नहीं है, कि mathematics की तरह आप पर solution करो, और कैसे करते हैं, थोड़ा सा बता देते हैं आपको, कोई भी equation लिखी हुई है, तो उसका solution ग्याद करने के लिए, आपके पास दो factor होते हैं, complementary function पता होना चाहिए आपको, उसके साथ, उसका partial integration कितना है, तो यहदी equal to 0 है, तो partial integration जो pi का मान होता है, वो तो directly क्या हो गया, 0, और cf निकालते हैं, तो ऐसा equation यहदी लिखा हुआ है, तो cf के लिए कोई constant होता है, a, और 1 की power minus x, समझारी यह बाद, जगा, lambda s, ठीक है, समझाया, अब यहाँ यहदी मैं बोलनूँ आपको, कि आप यह बताईए, if मैं x किसके बराबर कर दूँ, lambda s, means कोई भी x की जो value है, वो इस penetration depth, lambda s के बराबर है, तो then from equation 7, क्या मिलेगा आपको, bx equal b note, 1 की power क्या मिल गया जी, equal b note divided by e, समझाया रहा है इसा, means किसी भी b note, परम सुने ता आपको, जब e से भाग देते हो, तो क्या निकल के आता है, bx, means क्या है इसका, यह जो चुम्ब की एक्षेतर का मान है, वो इस equation से देखने पर, ऐसा परतीत होता है अपने को, कि यह चरगाथाईं की रूप से, चरगाथाईं की रूप से, कम होता है, क्योंकि यहां क्या लिखाओ है, exponential लिखाओ है और negative है, तो चरगाथाईं की रूप से क्या होगा, कम, यहां when upon e की जब value रखोगे, तो एक factor आएगा, 0.368, और क्या आएगा, चाहू तो यह याद रख सकते हूँ, चाहू तो पूरा याद रख सकते हूँ, तो मैं कहूँ, यह है क्या, means, यदि, मैं x बराबर lambda, put up कर दूँ, तब bx का, कोई critical मान आएगा, और वो मान कितना है, 0.368 into b node, तब मैं कहूँ, यदि मैं कोई graph draw करना चाहूँ, देखिएगा, यह अपना कोई graph है, ठीक है, एक तरब अपन क्या ले लेंगे, इस equation से देखने चे लग रहा है, कि एक तरब अपन x या lambda ले लेंगे, दूसरी तरब चुम्बकी एक्षेतर b ले लेंगे, तो मान लो, मैंने यहाँ तो चुम्बकी एक्षेतर bx ले लिया, ठीक है, इस तरब कोई lambda ले लिया, lambda किसके बराबर x, x लो इदर, ठीक है न, x किसके बराबर, lambda, x lambda है, जैसे ही x lambda है, तो bx का मान यह होना है, इससे पहले equation 7 से अपने को लग रहा है, कि इन दोनों के बीच जो graph होगा, वो exponential graph होगा, समझाई बात, और यह कोई point है, x equal to lambda, तो इसको यह दी में उपर बढ़ाऊं, तो यह कहां touch हुआ, यहाँ, इस x x के उपर यह दी में इधर चलूं, तो यह कहां touch हुआ, यहाँ पर इसका meaning क्या है, x equal to lambda पर, bx का मान क्या है, जी 0.368, साथ में b node, तो समझाया graph कैसे अपने ड्रो किया, equation 7 से लग रहा था, कि यह exponential graph है, लेकिन जैसे ही इसकी critical condition अपने लगाए, कि x equal to lambda, उस situation में अपने पास value क्या निकल क्या है, यह वाली, तो इस वाली line पर मान क्या होगा, 0.368 into b node, तो आज की class में अपने दो टो एक topic डिसकेस किया, लंदन का equation, और जो लंदन का equation होता है, वहीं पिर जो super electron होता है, वो किसी भी चालक पदात के कितना अंदर तक जाता है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, बेदन लंबाई बोलते हैं, समझ आया, derivation है, थोरी में दिक्कत होती है, derivation में तो step by step चलना होता है, language अपने को पता रखनी होती है, without language, no derivation solution, जब आपको नहीं पता, super electron में कैसे अपन derivation करेंगे, उसके characteristics नहीं पता होता है, तो आप यहां तक नहीं पहुंच से पाऊगे, कोई दिक्कत है, option आपके पास comment करो, telegram पर question पूछ सकती हो, साथ साथ, आप चैनल पर जो भी वीडियो देख रहें, उसको like जरूर करिएगा, क्योंकि आपके like ही है, जो ज़्यादा से ज़्यादा, इससे भी अच्छा वीडियो बनाने के लिए, हमें motivate करता है, और thank you, करना पर भी आपके जब कि靠 लगपा कर rumors लेका कर ले कर साथ Ohhh